सारा खेल वक्त का ही तो है।
वेलकम to Marvel future fight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर अभी मैं लिस्ट बनाने वाला हूँ पीवीई की, जो कि top ten PvE tier three characters की है। इसमें कुछ पेड प्लेयर्स भी इंक्लूड हो सकते हैं और इसमें कुछ फ्री टू प्लेयर्स भी इंक्लूड हो सकते हैं। मतलब मेरा बोलने का मतलब ये है कि इसमें जो कैरेक्टर्स होंगे वो पैसे वालों के लिए और जो फ्री वालों के लिए, दोनों टाइप के प्लेयर्स के लिए है। तो अपने अपने हिसाब से, अपने अपने कंडीशन के हिसाब से चूज़ कर लेना। नहीं कर सकते, नहीं हासिल कर सकते तो चुपचाप बैठो, कुछ ना कुछ गेम डेवलपर कुछ ना कुछ जुगाड़ करके तुम लोगों के लिए अवेलेबल करवा के देगा, हो सकता है फ्यूचर में करवा दे। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले पीवीई कैटेगरी में, मतलब top ten tier three characters में सबसे ऊपर में पहले नाम जो फ्री टू प्लेयर्स के मैं बोलूँगा कि ये सबसे पहले कैरेक्टर को उठाओ। तो मैं अपनी तरफ से रिकमेंड करूँगा कि तुम लोग सबसे पहले टीयर थ्री करना है अगर किसी कैरेक्टर को, तो वो है शेरॉन रॉजर्स। उसके बाद में मैं बाकी बाद में बा-, बात करूँगा। तो सबसे पहले शेरॉन रॉजर्स को टीयर थ्री करो, उसके बाद में एक एक करके जैसे जैसे गेम में आगे बढ़ोगे वैसे वैसे अलग अलग कैरेक्टर को टीयर टू करो, उनकी टीम बनाओ। हल्क की टीम, उसके बाद में आयरन मैन की टीम, कैप्टन की टीम, उसके बाद में ब्लैक पैंथर की टीम, स्पाइडी की टीम, ब्लैक विडो की टीम, शेरॉन की टीम, उसके बाद में थैनोस की टीम और अलग अलग कैरेक्टर की टीम बनाना शुरू कर दो एक एक करके। वोल्वरिन की टीम, मैग्नेटो की टीम, एक्सो एक्समैन की टीम, अलग अलग टीम क्रिएट करना शुरू कर दो एक एक करके। जैसे जैसे तुम टीयर, टीयर थ्री कैरेक्टर और साथ में उनके टीम सेटअप और बाकी की जो सपोर्ट कैरेक्टर है वो एक एक करके जैसे जैसे तुम गेम में बनाते जाओगे वैसे वैसे तुम्हारा पीवीई में जो परफॉर्मेंस है और जो तुम्हारे कैरेक्टर के लेवल है वो और ज़्यादा एक के बाद एक इंक्रीज होता जाएगा। कई सारे प्लेयर्स को मैंने देखा है कि टीयर थ्री कैरेक्टर कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मेन मेन कैरेक्टर है जो छोड़ देते हैं। जैसे एग्जांपल कैप्टन हो गया, उसके बाद आयरन मैन हो गया, ऐसे कैरेक्टर को टीयर टू करना छोड़ देते हैं। तो ये थोड़ा सा एक मुझे बेकार पॉइंट लगा, तो वो मैंने यहाँ पर ऐड किया। तो ऐसा ना करें, बिल्कुल भी ऐसा ना करें। आप लोग किसी कैरेक्टर को टीयर थ्री करते हो तो साथ में दूसरे कैरेक्टर को भी टीयर टू करते रहो, चाहे आपके पास में मटेरियल थोड़ा कम होगा होगा तो ठीक है, अंडरस्टैंड कर सकता हूँ, समझ सकता हूँ कि थोड़ा मटेरियल कम होने की वजह से किसी कैरेक्टर को टीयर टू नहीं कर सकते, ओके अंडरस्टैंड। लेकिन जैसे ही मटेरियल आ जाए तो कम से कम कुछ कुछ मेन मेन जो कैरेक्टर है, जो पावरफुल है, जिनके पास में टीयर थ्री की एबिलिटी है, उस कैरेक्टर को एक अच्छा सा upgrade देके कम से कम उनको टीयर टू के लिए रेडी रखा करो, ताकि जब तुम्हारी ज़रूरत पड़े या कोई ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाए जहाँ पे तुम्हारा एक कैरेक्टर बैन हो जाए या किसी तरीके से काम ना करे, तो दूसरा कैरेक्टर यूज़ करने पे काम आए। ब्लैक बैकअप प्लान बना के रख के चला करो। हाँ, तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने बोल दिया कि शेरॉन यहाँ पर पीवी के कैरेक्टर के लिस्ट में, मतलब top ten tier three characters में से पहले नंबर पे आती है, क्योंकि पहले तरफ पहले नंबर में मैं रिकमेंड करूँगा, क्योंकि इसको पहले करो, बाकी सब बाद में होता रहेगा एक के बाद एक।
और क्या बताना था, हाँ सेकंड नंबर पे, सेकंड नंबर पे रिकमेंड करूँगा कि लूना स्नो को रखो, रखना है तो रखो, नहीं है तो ठीक है, नहीं तो फिर जुगाड़ पानी करके कुछ एडजस्ट करो, या कहीं से इसे डिमेशन मिशन में से या कहीं से बायोमेट्रिक्स मिलता है इसका तो इस्तेमाल कर सकते हो। सिक्स स्टार मेगा रंग के टिकट का इस्तेमाल कर सकते हो और मेगा टी एल टू टिकट का भी इस्तेमाल कर सकते हो इसके ऊपर। उसके बाद में टी थ्री का तुमको आगे का upgrade खुद करना है, वो तुमको खुद पता लगाना पड़ेगा। उसके बाद में थर्ड नंबर पे रखना चाहूँगा नेमोर को। कुछ पेड प्लेयर्स के हिसाब से रखना पड़ेगा झक मार के। मैं इसको रखना तो नहीं चाहता था पीवी कंटेंट में, लेकिन रखना पड़ेगा क्योंकि जिस किसी के पास भी ये रिटर्निंग प्लेयर के पास में ये कैरेक्टर है तो उनके लिए नाराज़गी वाला ऐसा आइटम तो क्रिएट नहीं कर सकता मैं, लेकिन है तो कर लो। तीसरे नंबर में मैं इसको रखूँगा नेमोर को। सेकंड नंबर में लूना स्नो को रखा क्योंकि वो सबकी फेवरेट और चाहिए है, मेरी नहीं है, बाकी सबकी होगी। तो यहाँ पर नेमोर को रखो। नेमोर यहाँ पर कॉम्बैट कैटेगरी का कैरेक्टर है जो कि एबीएक्स करने में और एबीएक्स करने में, जीबीआर करने में और वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में खेलने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद यहाँ पर प्रॉफिटेबल साबित हो सकता है। तो अगर किसी तरीके से तुम लोग नेमोर हासिल कर लेते हो, चौदह दिन पंद्रह दिन गेम को ऑफलाइन रख के अगर किसी तरीके से हासिल कर लेते हो तो ये एक अच्छा कैरेक्टर हो सकता है टी ए थ्री के लिए और काफ़ी अच्छा साबित भी हो सकता है तुम लोगों के हिसाब से। अब देख लो तुम्हारी मर्जी, मेरे पास तो नहीं है इसलिए मैं कुछ हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में नहीं बोल सकता क्योंकि मेरा पर्सनल ओपिनियन इसमें ऐड मैं नहीं करूँगा। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि नेमोर अच्छा है तो इसको ज़रूर टी ए थ्री करो अगर तुम्हारे पास में है तो। उसके बाद में चौथा कैरेक्टर, हाँ भैया नमस्कार, राम राम, कैप्टन मार्वल। हाँ तो चौथे नंबर पे रख रहा हूँ मैं कैप्टन मार्वल को, जो कि पीवीई के कंटेंट में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। चाहे इसको तुम कुछ भी दो, ये बेस्ट है, बेस्ट है मतलब बेस्ट है। चाहे फ्री टू प्लेयर की बात करो या पेड प्लेयर्स की बात करो, हर किसी के पास में ये कैरेक्टर अवेलेबल है। कैरल डैनवर्स जो कि इसका नाम है। यूनिफॉर्म कोई भी लो, इन्फिनिटी वॉर का लो या एंड गेम का लो, जो भी तुम्हारे पास में होगा हिस्ट्री के हिसाब से या कंडीशन के हिसाब से, तो ये बहुत ज़्यादा पावरफुल कैरेक्टर है। इसको बिल्कुल भी हल्का में मत लेना। ये पीवीपी में और पीवीई के कंटेंट में दोनों तरफ काम आती है। और हमेशा से मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि इसको टी थ्री करना ज़रूर। अगर तुम्हारे पास में कोई और कैरेक्टर नहीं है यूनिवर्सल कैटेगरी में तो कैप्टन मार्वल को ज़रूर टी थ्री करना, फ्री टू प्लेयर्स के लिए रिकमेंडेड है।
उसके बाद में नेक्स्ट है PV containment Deadpool tier three. अब इसको क्यों मैंने ऐड किया, उसके पीछे का रीज़न है इसका ऑल डिफेंस डाउन और हॉलीडे पार्टी वाला यूनिफॉर्म। इसके साथ में जो इसने तबाही मचा के रखी हुई है उसकी क्या बात करूँ, मेरे पास तो वर्ड नहीं है एक्सप्लेन करने के लिए। जीबीआर में वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में क्या परफॉर्मेंस है इसका, वाह। और एबीएक्स में तो आ हा हा लूना स्नो होगी तो ठीक है, नहीं है तो इसका इस्तेमाल कर सकते हो, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है। उसके बाद मैं टर्मिनल की बात करूँ तो वहाँ पर भी बहुत खतरनाक लेवल की है, अच्छा upgrade होंगे, सही upgrade होंगे तो बहुत ऊपर के लेवल तक ये जा सकती है और जाएगी भी। उसके बाद में ये जो नेक्स्ट मैं कैरेक्टर बोलने वाला हूँ, ये कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के अंदर आता है, जिसके पास में नेमोर नहीं है वो एपोकलिप्स का इस्तेमाल कर सकता है टी थ्री करके। और कॉमेट सेक्शन में सुपर विलन कैटेगरी में ये एक A B X A B X करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकता है। तो जिस किसी के पास में एपोकलिप्स है वो उसको ज़रूर टी थ्री करके यूज़ करने की कोशिश ज़रूर करे और ज़रूरत पड़ने पे वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में भी यूज़ कर सकते हो, ज़रूरत पड़ने पे अपने अपने हिसाब से, कंडीशन के हिसाब से यूज़ करते रहना। ओके, आगे नेक्स्ट कैरेक्टर है कैप्टन अमेरिका। अब इसको क्यों मैंने ऐड किया बताता हूँ। यहाँ पर देखो, ये जो यूनिफॉर्म है ब्लास्ट कैटेगरी का, ये इसको सुपर विलन टाइप बनाता है, जो कि एक विलन टाइप एबीएक्स में कैप्टन का इस्तेमाल करने के लिए काफ़ी अच्छा यूजफुल प्रॉफिटेबल साबित हो सकता है। और मेरी तरफ से रिकमेंड है कि हमेशा ये तुम्हारे काम आएगा। एक मिनट, ये क्या बवाल है, सुपर आर्मर दिया तो सही है, लेकिन कुछ छः सेकंड के लिए एक्टिवेट रहेगा। तो ये छः सेकंड इसके अंदर से अगर किसी दिन या किसी टाइम या किसी अपडेट में रिमूव हो जाए तो मज़ा आ जाए। उसके बाद में कैप्टन का तो यूज़ काफ़ी लंबा है, ये वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में, ए बी एक्स में, उसके बाद में जी बी आर में, काफ़ी सारे जगह पे ये एक बेहतर कैरेक्टर है। और हर एक new players को मैं रिकमेंड करूँगा कि कैप्टन अमेरिका को लेकर ज़रूर टी थ्री करें। उसका चाहे एंड गेम का यूनिफॉर्म रखो या हाइड्रा का यूनिफॉर्म रखो, चाहे विलन बनाओ चाहे हीरो बनाओ, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंडिंग है कि तुम कैसे उसका इस्तेमाल करते हो। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि तुम लोग को जैसा जिस कंडीशन में तुम लोग खेल सकते हो उस कंडीशन में खेलो और अच्छा और बेस्ट खेलो। ठीक है, आगे का लिस्ट कैरेक्टर, नेक्स्ट कैरेक्टर है टी थ्री थानोस। अब यूनिवर्सल के कैटेगरी में सुपर विलन टाइप में कोई तो ऐसा कैरेक्टर चाहिए जो ए बी एस कर सके या अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सके। तो मैं अपनी तरफ से रिकमेंड करूँगा कि कुछ कंडीशन के अंदर थानोस को यूज़ करो, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई भी कैरेक्टर आया नहीं है जो यूनिवर्सल में सुपर विलन टाइप का हो, जिसके पास में टी थ्री भी हो। ऐसा कोई कैरेक्टर अभी तक आया नहीं है, तो फ्यूचर में आएगा तब देखेंगे, तब तक वेट करो और आता है तो देखेंगे ए बी एस करने के लिए।
नेक्स्ट कैरेक्टर है प्रोफेसर एक्स, जिसको मैंने हाल ही में कुछ अपडेट के पहले टीयर थ्री किया हुआ है और इसको यूज़ करके देखा हुआ है। पीवीई के सेक्शन में या पीवीई के टॉप टेन के लिस्ट में ये आराम से आ जाता है। इसका यूज़ में देखूँ तो जीबीआर में, वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में काफ़ी बेहतर है। माइंड अटैक है, माइंड डैमेज है, तो बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस इसने करके दिखाया। तो मैं तो इसको किसी भी एंगल से इग्नोर नहीं कर सकता, बहुत पावरफुल कैरेक्टर है और इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। जिस किसी के पास में प्रोफेसर एक्स होगा ज़रूर उसको फ्यूचर में टाइम निकाल के ज़रूर टीयर थ्री करें, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है और होगा, ज़रूर गारंटी के साथ बोल सकता हूँ होगा। उसके बाद में नेक्स्ट कैरेक्टर है पीवीई के सेक्शन में क्विक सिल्वर। अब ये पीवीई के सेक्शन में काफ़ी पावरफुल इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, पीवीई के सेक्शन में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट और पावरफुल कैरेक्टर है। ये अपने स्किल्स और यूनिफॉर्म के बदौलत पे बहुत कुछ अच्छा परफॉर्मेंस अच्छे लेवल पे लेके जा सकता है। चाहे वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट की बात करूँ, चाहे एबीएस की बात करूँ, चाहे जीबीआर की बात करूँ या कोई और स्टेज की बात करूँ, बेस्ट है बेस्ट कैरेक्टर ये इसने दिया है अपना परफॉर्मेंस। और इसको नंबर टेन तक लाने के लिए कुछ मुझे बहुत सोचना पड़ा लाने के लिए, लेकिन जैसा भी हो ये टॉप टेन के लिस्ट में आराम से आता है और इसके पास इतनी एबिलिटी है कि ये अच्छे से अच्छे कैरेक्टर को धूल चटा दे। और आने वाले अपडेट में इसके यूनिफॉर्म आएंगे और और भी ज़्यादा ये पावरफुल हो सकता है और भी ज़्यादा इसके पास में बफ्स आ सकते हैं। तो इसको मैं अपनी तरफ से रिकमेंड करूँगा कि अगर आपके पास में डेडपुल टीयर थ्री नहीं होगा या किया नहीं होगा तो इसको तो ज़रूर करें, मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। तो ये थे कुछ पीवी के कैरेक्टर्स जो कि मेरी तरफ से अपने पर्सनल ओपिनियन से और पर्सनल एक्सपीरियंस से और कुछ लोगों की रिकमेंडेशन से मैंने बनाया है। तो पसंद आए तो ठीक है, नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि भाई ये ये पॉइंट मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा या ये ये कैरेक्टर और ऐड हो सकते थे या इससे बेहतर और कैरेक्टर इसमें ऐड हो सकते थे। तो अपने हिसाब से मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना। और हाँ, कुछ कैरेक्टर ऐसे हैं जिनके पास में अभी तक टीयर थ्री नहीं है तो उनको मैं यहाँ पर मैंने ऐड नहीं किया। आ, मैं यहाँ पर मिस्टर फंटास्टिक को ऐड कर सकता था, लेकिन बहुत से ऐसे कैरेक्टर है, प्लेयर है जिनके पास में मिस्टर फंटास्टिक टीयर थ्री नहीं है और मिस्टर फंटास्टिक के साथ में सिटी भी रेज भी लगता है। तो काफ़ी सारे ऐसे कैरेक्टर है जिनके साथ में सिटी भी रेज देना पड़ता है, जिनको बिना सिटी भी रेज के थोड़ा चलाना मुश्किल है। तो ऐसे कैरेक्टर को मैंने ऐड ज़बरदस्ती ऐड नहीं किया, कुछ कैरेक्टर को रहने दिया, कुछ कैरेक्टर टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से लगाया और कुछ ऐसे लगाया जो यूनिवर्सल या एबीएक्स के हिसाब से आ, थे नहीं या अवेलेबल है या अभी के कंडीशन में चलते हैं, उस हिसाब से बना दिया। और ये जो वीडियो है ये जुलाई के अपडेट के हिसाब से 2020 के हिसाब से आने वाले फ्यूचर में अगर आप ये वीडियो ओपन करके देखते हो तो शायद फ्यूचर में ये अप्लाई ना हो, लेकिन अभी के कंडीशन में अभी के डेट में ये अप्लाई होता है। फ्यूचर में हो ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं है, कौन सा कैरेक्टर टॉप में जाएगा कौन सा कैरेक्टर लोएस्ट में आएगा कोई गारंटी नहीं है, सब कुछ हंड्रेड मार्वल के ऊपर डिपेंडिंग है। तो अपना दिमाग का इस्तेमाल करें, सोच समझ के कैरेक्टर का चूज़ करें। मेरी तरफ से रिकमेंड है वो मैंने दस कैरेक्टर बता दिया, उनको तो तुम लोग आराम से करो या बाद में करो या जब भी तुमको टीयर थ्री करना है करो, लेकिन मेरी तरफ से ये रिकमेंडेड है और ये बेस्ट कैरेक्टर है टीयर थ्री में PVE के सेक्शन में। PVE का मतलब है प्लेयर वर्सेस एनिमी। एनिमी यानी कंप्यूटर का बोल सकते हो, या डिफ़ॉल्ट सिस्टम के जो गेम सिस्टम के अंदर जो रोबोट्स है या कुछ स्टेज है या विलन है या बॉस है, उसके अगेंस्ट में जो तुम लोग लड़ते हो उसको PVE बोलते हैं। तो वो जो स्टेज है वो कुछ इस तरीके से मैं दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पर इसको बोलते हैं हम लोग वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट, ये PVE के सेक्शन में आता है। उसके बाद में अलायंस बैटल एक्सट्रीम मोड मैं दिखा देता हूँ। ये देखो ये अलायंस बैटल और इसके नीचे वाला एक्सट्रीम मोड, ये दो। उसके बाद में GBR जो कि आपको कोऑप के सेक्शन में मिलेगा। ये रहा जायंट बॉस रेड। तो यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है इन कैरेक्टर का काफ़ी बेहतर ऑसम है उस उसके हिसाब से और हिस्ट्री के हिसाब से, पर्सनल ओपिनियन और एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने वो लिस्ट बनाया है। पसंद आए तो बता देना, कुछ पॉइंट लगे या नेगेटिव पॉइंट लगे या कुछ ख़राब लगे या कुछ माइनर पॉइंट लगे तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। और वीडियो बनाते समय थोड़ी दिक्कत जा रही है, बाजू में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है किसी घर में, तो उसके साउंड की वजह से मुझे रिकॉर्डिंग करने में बड़ी दिक्कत जा रही है। तो आधे से ज़्यादा मेरा फोकस वीडियो से हटके उस साउंड की तरफ हो जाता, कई बार हुआ है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और बुरा लगे अच्छा लगे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो आज के लिए बस इतना ही। तो please like share subscribe and thank you. And अपने अपने conditions के हिसाब से, conditions के हिसाब से अपने अपने पास में जो भी, जिसके पास में जो भी कैरेक्टर हो उसको टीयर थ्री करो, एक एक करके आगे करो और बेस्ट से बेस्ट कैरेक्टर बनाओ। और एक और चीज़ मैं रिकमेंड कर देता हूँ कि कुछ ऐसे कैरेक्टर है जिनका यूनिफॉर्म लेना ज़रूरी है, मैं बता देता हूँ। ये कैरेक्टर, ये कैरेक्टर आपको वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में मदद करेगा। इसके पास में यूनिफॉर्म में, इसके स्किल फोर में एक रिकवरी है जो आपको स्टेज में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा रिकवरी करने में। कुछ लोग मुझे अक्सर पूछा करते हैं कि भाई आपका जो कैरेक्टर है, कैप्टन है या डेडपूल है या क्विक सिल्वर है या डॉक्टर स्ट्रेंज है, वो रिकवरी इतना फास्ट कैसे कर रहा है? तो उसके पीछे कारण ये है कि जो एंटी वेनम का सूट है वो मैंने परचेस कर रखा है और वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट के स्टेज में ऊपर के सेक्शन में जहाँ सपोर्ट कैरेक्टर पांच हम लोग कैरेक्टर, कैरेक्टर सेट करते हैं, वहाँ पर मैं इसको सेट करता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पर अभी दिखा देता हूँ। ये देखो, ये मैंने चीज़ चूज़ किया और ये मैंने दिखा देता हूँ। हो जा, बेइज्जती मत करा मेरी। ये देखो, ये दिख रहा है, ये एंटी वेनम, ये इसका इस्तेमाल किया मैंने। तो इस तरीके से अगर मैं काम करूँ तो यहाँ पर वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में मुझे रिकवरी प्रोवाइड करता है, तो यहाँ पर मुझे बहुत प्रॉफिट होता है रिकवरी के सेक्शन में। अगर तुम लोग को यहाँ पर वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में खेलने में दिक्कत जाती है या प्रॉब्लम जाता है तो यहाँ पर एंटी वेनम सूट का इस्तेमाल करके तुम लोग आसानी से स्टेज में प्ले कर सकते हो। और थोड़ा बहुत तुम्हारा जो भी, अ, डिफेंस सिस्टम या अटैक सिस्टम थोड़ा कमज़ोर होगा तो इसके सपोर्ट से थोड़ा आसानी से क्लियर कर पाओगे। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए फ़ायदेमंद और हेल्पफुल साबित हो। तो आज के लिए बस इतना ही। तो please like share subscribe and thank you.
तो फिर इतना जोर से काय को चिल्ला रहा था तू?
अरे स्टाइल है बाबू भैया, राजू का स्टाइल।
ये बाबूराव का स्टाइल है।
सारा खेल वक्त का ही तो है।
वैसे भी हम सबकी मंजिलें अलग अलग हैं तो गुड लक। हाँ।